Welcome to channel knowledge of pharmacy. Amlapitta Mishran suspension का आज हम रिव्यू करते हैं। तो ब्रांड नेम की बात करें तो दूध पापेश्वर काफ़ी फेमस ब्रांड है श्री दूध पापेश्वर। और ये अम्ल पित्त मिश्रण जो सस्पेंशन है ये आयुर्वेदिक फार्मूलेशन यानी आयुर्वेदिक फार्मूले से बनाया गया है और बहुत ही केयरफुली ये बनाया गया है और इसमें बहुत ही ज़रूरी एसेंशियल इंग्रेडिएंट हैं जो कि जैसे कि वसा और गुटची यानी जो है गुड़ची और जो है पिपता पादा, नींबू, चिरैता ईटीसी जो कि मैनेज करते हैं, जो कि मैनेज करते हैं डाइजेस्टिव डिसऑर्डर को, डाइजेशन के, digestion को ठीक करने का काम करते हैं और ये इफ़ेक्टिव होते हैं इम्प्रूविंग मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म को इम्प्रूव करते हैं और ये आइडियल इंडिविजुअल जो कि स्वयं का जो उनका जो मेटाबॉलिज्म को ये इम्प्रूव करते हैं। पुअर एपेटाइट जिनकी बहुत ख़राब, जिनको जिनको बहुत ख़राब भूख ना लग रही हो, जिनकी बहुत कमज़ोर शक्ति हो, भूख पाचन शक्ति हो, उनको भूख ना लगती हो और हाइपर एसिडिटी की समस्या हो, बहुत ज़्यादा गैस बन रही हो, नोजिया फील हो रही हो, मितली आ रही हो या वोमिटिंग का कंडीशन हो रहा हो, क्योंकि ये अल्सर में होता है। और ये एक पोटेंट एंटा एसिड भी है जो कि रिलीफ कराता है यानी आराम दिलाता है हार्ट बर्न से। हार्ट बर्न जो है हार्ट बर्न की समस्या को सॉल्व करता है और जो है रीस्टेबलाइजिंग, रीस्टेबलाइज करता है मेटाबॉलिक एसिडिटी को, जो कि अल्सर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। और क्रेटन हार्मफुल जो सबस्टेंस होते हैं उनका सेफ जो है कंजप्शन, ये जो है उनसे बचा के रखता है और ये बढ़िया कार्य करता है। अब देखते हैं डॉक्टर इसको कहाँ पे प्रयोग में लेते हैं। तो इसको जो है हाइपर एसिडिटी के अगर कंडीशन है तो डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। अगर हाइपर एसिडिटी ज़्यादा गैस बन रही हो, जिनको बहुत ज़्यादा गैस की समस्या हो, उनको दिया जाता है। और नोजिया वॉमिटिंग यानी उल्टी का कंडीशन हो या मितली आ रही हो तब भी जो है, क्योंकि ये गैस की वजह से होता है तो दिया जाता है। Improve digestive metabolic, metabolic health, ये हमारे डाइजेशन को बढ़िया करता, ठीक करता, बढ़ाने का काम करता है। और मेटाबॉलिक जो मेटाबॉलिक हेल्थ होता है यानी जो मेटाबॉलिज्म की प्रोसेस होती है हमारे खाना खाने पे, उसको ये सही करता है, यानी लीवर को भी सही करता है। तो इस तरीके से ये कार्य करता है। तो ये जो है indigestion की अगर समस्या हो, जिनको अपच की प्रॉब्लम रह रही, रह रही हो, जिनका खाना ठीक से ना पच रहा हो, उनके लिए भी ये बहुत ही अच्छी दवा है। हार्ट एंड थ्रोट बर्न, जिनका लग रहा हो कि हार्ट के यानी गैस की वजह से सीने में जलन हो या जो है थ्रोट जो है बर्न का यानी जलन, जलने का सोर्स का एहसास होता है, बिटर जो है या gastric ulcer में भी ये दिया जाता है। तो यहाँ पे डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं, ब्लीचिंग, बिटर ब्लीचिंग या gastric ulcer में प्रिस्क्राइब करते हैं। अब इसमें जो है कौन-कौन से इंग्रेडिएंट हैं, तो वसा है, गुड़ची है, पीता पापड़ा है और जो है नींबू है, चिरैता है और <clears throat> त्रिफला है, पोटल है, यष्टि मधु है और जो है अम्बलिकी है, मुक्ता सुक्ति है और जो है साऊ है। ये सब जो है इंग्रेडिएंट जो कि हमारे हाइपर एसिडिटी को कम करते हैं, वो सब जो की इंग्रेडिएंट हैं इसके, वो सब जो है ये इसके की इंग्रेडिएंट है, इन सबको मिला के इसको बनाया गया है। और जो है साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो ये नेचुरल है, यानी 100% हर्बल और नेचुरल है। हर्बल और नेचुरल इंग्रेडिएंट मिलाए गए हैं जो कि ये कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं देते हैं। वहीं अब बात करते हैं इसके डोजेज की, तो take five to ten M L three times a day and directed your physician. तीन से चार बार जैसा कि आपके डॉक-, डॉक्टर कहते हैं वैसा आपको इसको सेवन करना है। जैसे अगर बच्चे हों तो उनको वो पाँच एम एल, तीन बार प्रिस्क्राइब करते हैं, और जो एडल्ट हैं यानी जो बड़े वयस्क हैं उनको जो है टेन एम एल जो है तीन या चार बार खाना खाने से पहले इसको दिया जाता है, तो ये अपना बढ़िया रिजल्ट देता है। ओके थैंक्स. आप चाहें तो स्क्रीन शॉट ले सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।